सो, आज की क्लास में हम 3D geometry chapter number 11 की जो Miscellaneous Exercise है उसको खत्म करने वाले हैं, क्योंकि इसके 17 तक के क्वेश्चन हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। इसकी लिंक आपको ऊपर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगी, तो टेंशन वाली कोई बात है ही नहीं। बाकी मैं यही कहूंगी कि अगर कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हैं तो playlist से पढ़िए। बाकी अगर बात करें रिवीजन के लिए वन शॉट मैं कवर कर रही हूं, अभी कुछ चैप्टर के वन शॉट रह गए हैं जो कि आने वाले टाइम में कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। बाकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी Chapter-wise हम जल्दी ही स्टार्ट करने वाले हैं, इसलिए साथ में बने रहिएगा। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि टाइम पर नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो क्लास को शुरू करेंगे। बाकी हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और आज हम क्या देखने वाले हैं, आज हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर 11 की जो Miscellaneous Exercise है उसके कुछ बचे हुए क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। सो यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में बोला क्या जा रहा है, find the distance of the point this. अब देखिए इस पॉइंट की डिस्टेंस बतानी है किसी दूसरे पॉइंट से, लेकिन वो पॉइंट कहाँ है ये समझिए आप। From the point of intersection of the line this and the plane this, यानी कि यहां पर कहने का मतलब ये है कि ये लाइन और ये प्लेन किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, राइट। ये लाइन और ये प्लेन किसी एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, उस पॉइंट की इस पॉइंट से डिस्टेंस बताना है। तो भाई सीधी सी बात है, ये तो हम पढ़ते आए हैं कि हमको पता है कि ये अब ये लाइन है और ये प्लेन है, अगर ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो इन दोनों को आपस में सॉल्व कर लो, एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड कर लो, तो वो पॉइंट मिल जाएगा जहां पर ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं। लेकिन सीधी सी बात है कि ये है आपके वेक्टर फॉर्म में, अगर कार्टेशियन फॉर्म देखेंगे वहां पर आपको एक्स वाई जेड देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको और इसको कार्टेशियन फॉर्म में चेंज करेंगे, वहां से एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करेंगे इन दोनों को सॉल्व करके, जिससे हमको इनका इंटरसेक्शन पॉइंट मिल जाएगा। तो कितनी सिंपल सी बात है, बस कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो किसी भी तरीके का क्वेश्चन हम कर सकते हैं। चलिए फटाफट से करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो इक्वेशन ऑफ लाइन है ये क्या है अपनी, r equal to two i minus j plus two k cap plus lambda three i plus four j plus two k cap, ठीक है। अब इससे कार्टेशियन फॉर्म में कैसे चेंज करना है ये डिटेल्ड वीडियो में हम सब कुछ समझ चुके हैं, तो फटाफट से मैं यहाँ पर चेंज कर देती हूँ। सो ये हो जाएगा x minus x one upon a. तो देखिए ये a, ये b, ये c, ठीक है, अपने डायरेक्शन रेशियोज, ठीक है। सो और अपनी एक्स वाई जेड की वैल्यू यानी एक्स वन ये, वाई वन यहाँ और जेड वन यहाँ। So x minus two upon three equal to y minus minus plus one upon four equal to z minus two upon two equal to lambda ले लेंगे, जिससे हमको एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएगी कैसे भी करके, लेकिन लेमडा के फॉर्म में मिलेगी तो वो तो वन फाइंड कर ही लेंगे। चलिए सो यहाँ से x इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री लेमडा प्लस टू Y equal to क्या आ जाएगा, four lambda minus one, z equal to क्या आ जाएगा, टू लैम्डा प्लस का टू। तो एक्स वाई जेड की वैल्यू तो आ गई लेकिन लैम्डा के फॉर्म में आ गई। अब सीधी सी बात है कि आप देखें ये लाइन और ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं किसी पॉइंट पे, वो पॉइंट फाइंड करना, दोनों को सॉल्व करेंगे। तो ये जो अपना प्लेन है इसको भी अपन कार्टेशियन फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ लिखेंगे जो प्लेन है उसकी इक्वेशन क्या है, मैं थोड़ा सा शॉर्टकट में कर रही हूँ, क्या है अपना r dot i cap minus j cap plus k cap equal to five. तो कार्टेशियन फॉर्म में लिखना बड़ा आसान हो गया। यहाँ से ये हो जाएगा आपका x minus y plus z equal to five. अब सीधी सी बात है कि देखिए दोनों जब एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, मतलब वो जो पॉइंट है इन दोनों को सॉल्व करने पे हमको मिल जाना चाहिए। सो आप देख रहे हैं कि ये जो एक्स वाई जेड की वैल्यू आई है ये ऑब्वियसली इस प्लेन को सेटिस्फाई करेंगी ही करेंगी। सो यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं एक्स वाई जेड की। तो एक्स की वैल्यू क्या है अपनी, अपन ने अभी देखी थ्री लैम्डा प्लस का टू माइनस वाई की वैल्यू क्या है four lambda minus one, z की वैल्यू क्या है टू लैम्डा प्लस का टू इक्वल टू फाइव। ठीक है, सो यहाँ से आ जाएगा देखो थ्री लैम्डा प्लस का टू, ये हो जाएगा माइनस का फोर लैम्डा प्लस का वन प्लस का two lambda plus two equal to five. जो नंबर्स हैं मतलब लैम्डा उसको अलग कर लेते हैं। देखो ये थ्री लैम्डा, ये माइनस फोर लैम्डा, ये टू लैम्डा, तो three lambda two lambda five lambda five lambda minus four lambda, एक लैम्डा बस बचेगा। इसके बाद नंबर्स की बात करें तो देखो ये two plus one five, two plus one three, three plus two five हो गया। तो ये देखिए ये हो गया प्लस का फाइव इक्वल टू फाइव। अब प्लस का फाइव उधर जाएगा, माइनस का फाइव, कहने का मतलब ये हो गया कि लैम्डा फाइव माइनस फाइव यानी जीरो। तो लैम्डा की वैल्यू देखो जीरो आ गई। अब अपने को क्या करना है, यहाँ पर लैम्डा की वैल्यू रख दो, आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएंगी, मतलब प्लेन और लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट मिल जाएगा, सिंपल हो गया। सो यहाँ से अब अपन फाइंड करेंगे, सो इंटरसेक्टिंग पॉइंट, इंटरसेक्टिंग लिख लो या intersection point of plane and line, plane and line, ये क्या हो जाएगा देखो, अब देखो लैम्डा क्या आया है जीरो, तो यहां पर जीरो रखोगे लैम्डा की जगह पे तो ये टू बचेगा, यहाँ माइनस वन और यहाँ टू, तो टू माइनस वन और टू लीजिए आ गया टू माइनस वन और टू। अब हमको डिस्टेंस किसके बीच की फाइंड करना है अपना, एक तो ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट और एक पॉइंट अपने को दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये minus one minus five minus ten. So लिखेंगे so distance between minus five, एक मिनट देख लेते हैं ध्यान से जरा, minus one minus five minus ten, तो ये minus one minus five minus ten and two minus one two. अब बात एक बताइए आप कि क्या दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस आप फाइंड नहीं कर सकते? भाई डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओ, काम खत्म, ठीक है। बस हमको सिर्फ एक चीज ये देखनी थी कि प्लेन और लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट है, तो दोनों को सॉल्व करके एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड कर लो और डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दो। इतना सिंपल क्वेश्चन है ये। चलो तो सबसे पहले यहाँ पर देखो सीधा सीधा डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देंगे। हम सपोज कर लेते हैं कि ये जो पॉइंट है अपना ये ए हो गया, ये पॉइंट हो गया अपना बी, तो ए बी, ए से बी तक की डिस्टेंस फाइंड करेंगे, root x two minus x one, तो two minus minus plus one three, तो ये हो जाएगा आपका थ्री का स्क्वायर, राइट। इसके बाद minus one minus minus plus five, तो minus one plus five four, four का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद two minus minus plus ten, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व आपका, तो ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा। इस तरीके से ये हो जाएगा आपका थ्री थ्री ज़ार नाइन, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा वन फोर्टी फोर। इन सभी को ऐड करोगे तो ये आ जाएगा वन सिक्सटी नाइन और वन सिक्सटी नाइन का स्क्वायर रूट होता है थर्टीन। तो ये आ गई इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस। तो इतना सिंपल क्वेश्चन था, खत्म हो गया। अब चलेंगे अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। ये क्वेश्चन भी बड़ा ही सिंपल सा है, but word to word, I mean बस वर्ड टू वर्ड आप समझ लीजिए, काम खत्म हो जाएगा इस क्वेश्चन का भी। सो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में क्या बोला जा रहा है, find the vector equation of the line passing through the point this and parallel to the planes this and this. अब बात को समझिएगा, यहाँ पर हमको एक लाइन की इक्वेशन बतानी है। अब लाइन की इक्वेशन की अगर बात करें और बोला गया वेक्टर इक्वेशन, मतलब कि जो वेक्टर फॉर्म होता है ना लाइन की इक्वेशन का, वही तो वो होता क्या है, r equal to A plus lambda B, ठीक है, क्योंकि एक पॉइंट से पास हो रही है लाइन, पहली चीज। और दूसरी चीज हमको बोली गई है कि पैरेलल है इस प्लेन के और इस प्लेन के। अब देखिए सीधी सी बात है कि जिस भी पॉइंट से लाइन पास हो रही है तो एक पॉइंट है तो एक पॉइंट ये रहा, मतलब ए वेक्टर तो आपको मिल जाएगा। अब बात रही बी की, मतलब डायरेक्शन, राइट, तो वो ऑब्वियसली इसी से किसी भी तरीके से हमको फाइंड करनी होगी। तो सबसे पहले जनरल फॉर्म लिखते हैं अपन यहाँ पर। सो यहाँ पर अगर बात करी जाए तो equation of line passing through, passing through a point, passing through a point, उस पॉइंट को अपन ले लेते हैं ए पॉइंट। ये क्या है अपना one comma two comma three, and इसका पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा, and position vector of A O A vector equal to I cap plus two J cap plus three K cap, और इसी को हम कहेंगे हमारा वेक्टर ए, राइट। अब ए प्लस लेमडा बी भी चाहिए, यानी कि लाइन के पैरेलल वेक्टर। सो यहां पर लिखेंगे एंड वेक्टर बी अपना क्या होता है जनरल फॉर्म में, A I cap plus B J cap plus C K cap. तो इस तरीके से लाइन की इक्वेशन क्या हो जाएगी, सो इक्वेशन ऑफ लाइन अपनी क्या हो जाएगी यहाँ पर, आर इक्वल टू ए क्या है अपना आई कैप प्लस, एक मिनट यहाँ नहीं लिखते, थोड़ा सा नीचे लिखते हैं। सो ये क्या हो जाएगा, R equal to I cap plus two J cap plus three K cap, तो ए प्लस लैम्डा, और बी की जगह पे क्या है, A I cap plus B J cap plus C K cap. But अगर बात करी जाए तो यहाँ पर लाइन की इक्वेशन जो है ये पूरी पूरी नहीं आई है, क्योंकि यहाँ पर ए बी और सी की वैल्यू जो है अभी फाइंड करना बाकी है। कहने का मतलब ये है कि बी वेक्टर चाहिए हमको, ठीक है। अब यहाँ पर ऑब्वियसली हमको क्या बोला गया है क्वेश्चन में कि हमारी जो लाइन है, जो लाइन है ये इस प्लेन के और इस प्लेन के पैरेलल है। बात समझ में आ गई। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर इस प्लेन के पैरेलल है तो ऑब्वियसली जब हम प्लेन के नॉर्मल की बात करेंगे तो प्लेन का नॉर्मल और लाइन जो है ये आपस में क्या हो जाएंगे, परपेंडिकुलर। बात समझ गए। देखिए समझाती हूँ मैं थोड़ा सा कि सबसे पहले हम पहले प्लेन की बात कर रहे हैं कि मान लीजिए इस तरीके से आपका प्लेन है, ठीक है, इस पर और ये जो प्लेन है ये लाइन के पैरेलल है, ये अपनी लाइन है, ये अपना प्लेन है। पहले प्लेन की बात करें तो प्लेन और लाइन पैरेलल है, लेकिन अगर प्लेन के नॉर्मल की आप बात करेंगे तो ये तो लाइन पे परपेंडिकुलर रहेगा ना, सिंपल सी बात है। तो कहने का मतलब कि प्लेन का जो नॉर्मल रहेगा, ठीक है, प्लेन का नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियो और लाइन के जो डायरेक्शन रेशियो रहेंगे, राइट, उनके प्रोडक्ट का सम क्या होना चाहिए, जीरो। तो कहने का मतलब ये कि उस कंडीशन का हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं और उससे हम ए बी सी की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो बात समझ गए कि यहाँ पर आपका प्लेन और लाइन तो पैरेलल हैं, मगर आपके प्लेन का जो नॉर्मल रहेगा वो तो लाइन से परपेंडिकुलर रहेगा ना, बस वही बात खत्म हो गई, तो सिंपल हो गया ये। तो देखिए अब यहाँ लिखेंगे कि इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है और यही हमारी लाइन की इक्वेशन है जो हमसे क्वेश्चन में पूछी है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे now plane one या फिर प्लेन ए लिख लेते हैं। प्लेन ए, प्लेन क्या है अपना पहला वाला plane, I minus J plus two K, I minus J plus two K equal to क्या है फाइव। अब अगर जनरल फॉर्म की बात करें तो ये होता है आर और इसका फिर यहाँ पर नॉर्मल और इक्वल टू डी, तो ये जो है ये इसका नॉर्मल है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन नॉर्मल फाइंड कर लेंगे एंड इसको लिख लेते हैं अपन एन वन, ये नॉर्मल वन है अपना, I cap minus J cap plus का टू के कैप, ठीक है। अब अपन लिखेंगे कि सिंस यहाँ पर ये जो बी है ये बी ही तो है ना अपना, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे B perpendicular to N one, ओके, आप देख पा रहे हैं ये जो बी है ये और ये जो एन है ये परपेंडिकुलर रहेंगे, ठीक है। तो इनके डायरेक्शन रेशियोज का हम मल्टीप्लाई करेंगे पर, करस्पॉन्डिंग। तो यहाँ पर इसके मल्टीप्लाई में वन है और यहाँ ए है, तो ए इंटू वन, तो यहाँ हमने लिखा A into one plus minus one into B, तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर minus one into B plus two into C, तो ये हो जाएगा टू सी इक्वल टू क्या जीरो, क्योंकि ये कंडीशन हमारे पास है क्योंकि नॉर्मल और लाइन परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा A minus B plus two C equal to zero. तो यहाँ से एक इक्वेशन मिल गई हमको ए बी सी में, इसको इक्वेशन नंबर दे दो टू, ठीक है। अब लिखेंगे एंड प्लेन बी, जो हमारा दूसरा प्लेन है उसकी इक्वेशन क्या है, यहाँ पर देखिए three I J plus K, तो ये हो जाएगा आपका three I plus J plus K equal to six, और यहाँ से देखिए ये नॉर्मल रहेगा इसका, तो इसको एन टू ले लेते हैं। सो ये हो जाएगा हमारा N two equal to three I plus का जे प्लस का के। अब सीधी सी बात है कि B जो है ये एन वन पर परपेंडिकुलर है, तो B जो है ये एन टू पर भी परपेंडिकुलर रहेगा, सीधी सी बात है। क्यों? क्योंकि आपकी लाइन और दूसरा प्लेन भी पैरेलल है, तो प्लेन का नॉर्मल लाइन पर परपेंडिकुलर तो रहेगा। सो यहां पर लिखेंगे and B perpendicular to N two, तो इनके भी डायरेक्शन रेशियोज का मल्टीप्लाई कर देंगे, इक्वल टू जीरो होना चाहिए, तो ए बी सी का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा देखो थ्री ए प्लस का बी प्लस का सी इक्वल टू जीरो, ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर थ्री। अब आप एक चीज देखें कि ए बी सी में आपको दो इक्वेशन मिल गई हैं, इन दोनों को सॉल्व करिए और ए बी सी की वैल्यू फाइंड कर लीजिए। सो यहाँ पर अपन लिखेंगे कि फ्रॉम सेकंड एंड थर्ड, दोनों इक्वेशन को अपन यहाँ पर ले आते हैं। ये हो जाएगा ए माइनस बी प्लस का two C equal to zero, three A three A plus का बी प्लस का सी इक्वल टू जीरो। दोनों को अगर आप सॉल्व करते हैं तो आप सबसे पहली चीज तो ये देखें कि ये माइनस बी से प्लस का बी गया, three A plus A four A और ये हो जाएगा three C equal to zero. So यहाँ से आप ए की वैल्यू सी के फॉर्म में फाइंड कर लो या सी की वैल्यू ए के फॉर्म में फाइंड कर लो। सो अपन क्या करते हैं, ये हो जाएगा four A equal to minus का three C, A equal to आ गया माइनस का थ्री सी अपॉन फोर। तो ए की वैल्यू सी के फॉर्म में मिल गई, ठीक है। अब बी की वैल्यू और फाइंड कर लेते हैं। सो यहाँ पर पहली जो इक्वेशन है यानी ये वाली इक्वेशन इसमें रख देते हैं, यहीं पर साइड में इधर ही कर लेते हैं इसको। तो देखो ये हो जाएगा आपका ए की जगह पे अपन ने रखा माइनस का थ्री सी अपॉन फोर, फिर है माइनस का बी और two C equal to zero, ठीक है। तो माइनस का बी यहीं रहेगा, इसको सॉल्व करेंगे तो four two jar eight C, eight C minus three C ये आ गया फाइव सी, upon four equal to zero, तो minus b equal to minus का five c upon four, minus से माइनस कैंसिल, तो बी इक्वल टू आ गया फाइव सी अपॉन फोर। तो ए और बी की वैल्यू हमने सी के फॉर्म में फाइंड कर ली, राइट। अब क्या करेंगे, ये जो ए और बी की वैल्यू है ना, ये ए और बी की वैल्यू हमारी जो इक्वेशन की लाइन है, I mean line की इक्वेशन है, उसमें रख देंगे ए बी और सी की जगह पे। तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट हमारी लाइन की इक्वेशन आ जाएगी। तो ये हो जाएगा आई कैप प्लस का टू जे कैप प्लस का three k cap plus lambda A I, तो ए क्या है आपका थ्री सी अपॉन फोर, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस का three c upon four A I cap plus B J cap, तो बी क्या है फाइव सी अपॉन फोर, तो five c upon four J cap, और सी की वैल्यू हमने फाइंड करी नहीं है क्योंकि ए और बी दोनों की वैल्यू सी में हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। तो ये हो जाएगा सी के कैप, तीनों जगह से सी कॉमन निकल जाएगा, तो ये हो जाएगा r equal to I cap plus two j cap plus three k cap plus lambda, यहाँ से सी बाहर निकल जाएगा तो ये हो जाएगा सी लेमडा, और ये हो जाएगा आपका देखो और सभी जगह फोर है, तो एक काम और करते हैं, फोर का एलसीएम लेकर सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री आई कैप प्लस का फाइव जे कैप और ये हो जाएगा फोर के कैप, और अपॉन फोर बाहर कर देते हैं, अपॉन फोर बाहर कर देते हैं, एलसीएम लेकर सॉल्व कर लिया। अब सीधी सी बात देखो, ये भी कांस्टेंट है, ये सी अपॉन फोर भी कांस्टेंट है, अपन क्या करते हैं इस पूरे को एक दूसरे कांस्टेंट से रिप्लेस कर देते हैं, चाहो तो लेमडा लिख दो, है ना। तो ये हो जाएगा आर इक्वल टू आपका I cap plus two j cap plus का three k cap plus lambda minus का थ्री आई प्लस का फाइव जे प्लस का फोर के कैप, और इस तरीके से ये आ जाती है आपकी equation of line passing through a point, हमारा ये वाला point one two three and parallel to these planes. Okay, तो इस तरीके से क्वेश्चन होता है खत्म। बस कॉन्सेप्ट और कंडीशंस अगर पता है तो कोई भी क्वेश्चन करने में दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number twenty. So question number twenty में क्या बोला जा रहा है, find the vector equation of the line passing through the point. देखो यहां पर भी वही कहानी है, हमको लाइन की इक्वेशन बतानी है और वेक्टर इक्वेशन बतानी है, ठीक है, और एक पॉइंट से पास हो रही है, मतलब वही की वही पूरी कहानी है, ए प्लस लेमडा बी वाली, मतलब ए तो अपने पास है अब, and perpendicular to the two lines this and this. अच्छा यहां पर ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, इन दोनों पर आपकी लाइन परपेंडिकुलर है। तो सीधी सी बात है कि जब दो लाइन परपेंडिकुलर होती हैं तो कंडीशन होती है उनके डायरेक्शन रेशियोज जो होते हैं उनके प्रोडक्ट का सम क्या होना चाहिए, जीरो। तो फिर से वही कंडीशन का हम यूज कर लेंगे, ठीक है। पिछले क्वेश्चन में आपने देखा प्लेन्स थे तो प्लेन्स के नॉर्मल से हमने काम चला लिया, यहाँ पर सीधी सीधी जो लाइन है हमारी वही लाइन आपस में परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर की सीधी सीधी कंडीशन लगाएंगे, क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। ओके चलो, सो सबसे पहली चीज तो कि अगर लाइन की अपन बात करते हैं तो ये जो होता है ए प्लस लैम्डा बी, ये तो अपना होता है पॉइंट, जिस पॉइंट से आपकी लाइन पास हो रही है। ये जो बी वेक्टर होता है ये अपनी डायरेक्शन को बताता है, राइट, डायरेक्शन को बताता है, राइट, यानी कि ये लाइन के पैरेलल होता है, ठीक है। सो यहां पर मेन जो काम होता है ना वो इसी का है, ठीक है। चलिए, सो ए क्या होता है आपका, जिस पॉइंट से आपकी लाइन पास हो रही है। तो सबसे पहले जनरल फॉर्म लिखते हैं और आप देखें इसको हमने दे दिया है आपका equation number one, equation number two, क्योंकि ये पहली लाइन और ये दूसरी लाइन, ठीक है। अब सबसे पहले हम लिखेंगे कि equation of line passing through one two minus four, ठीक। So equation of line passing through a point, वही सेम कहानी है ना, passing through a point A, point A, A point क्या है अपना one two minus four, so ये हो जाएगा one two minus four and इसका position vector and position vector of A ये हो जाएगा ओ ए वेक्टर, जिसको हम ए वेक्टर लिखते हैं, और ये हो जाएगा देखो वन का हो जाएगा आई कैप, टू का हो जाएगा two J cap, minus four का हो जाएगा फोर के कैप। तो ए तो अपने पास आ गया है ना, position vector this and parallel to vector B, parallel to vector B, जिसका जनरल फॉर्म होता है A I cap plus B J cap plus C K cap. Okay, बात समझ में आ गई। अब एक चीज का ध्यान दो कि लाइन की डायरेक्शन हमको कैसे पता चलती है। भाई अगर हमारी लाइन की डायरेक्शन ये है, ठीक है, तो ऑब्वियसली जो बी वेक्टर है उसकी डायरेक्शन भी यही होगी, क्योंकि बी वेक्टर ही जो होता है वही हमारी लाइन के पैरेलल होता है, ठीक है। डिटेल वीडियो में हम ये सारी चीजें समझ चुके हैं। अब हमको ये बोला जा रहा है कि ये जो लाइन्स हैं, ये लाइन और ये लाइन, ये दोनों ही हमारी जो लाइन है उससे परपेंडिकुलर है। तो पहली लाइन की अगर बात करें, मान लो हमने पहली लाइन लेते हैं, हम पहली लाइन की बात करते हैं, ठीक है, पहली लाइन की अगर बात करें तो हमको बोला है कि इस लाइन पे परपेंडिकुलर, तो सीधी सी बात है कि अगर हमारी लाइन ये है, दूसरी लाइन जो रहेगी यानी पहली लाइन जो रहेगी एल वन, ये इस पर परपेंडिकुलर रहेगी। कहने का मतलब ये हो गया कि जो बी वेक्टर है वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी से हम डायरेक्शन देखते हैं। सो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन से जो बी है वो फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। तो ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको वेक्टर फॉर्म में चेंज करने की भी जरूरत नहीं है। आप देखिए ये अपने डायरेक्शन रेशियोज होते हैं, इन्हीं से आप A I plus B J plus C K find कर लोगे। चलो, सो सिंस लाइन, एक मिनट, पैरेलल और इस लाइन की इक्वेशन तो अपन ने लिखी नहीं है, ए अपने पास है, बी अपने पास है, इक्वेशन ऑफ लाइन तो लिख लें, ठीक है। तो ये, तो ये हो जाएगा vector R equal to I cap plus two J cap minus का four K cap plus lambda B, A I plus B J plus C K cap. इसको दे दो इक्वेशन नंबर अपना ए, थोड़ा सा अलग क्योंकि वन टू अपन ऑलरेडी दे चुके हैं, ठीक है। अब हम लिखेंगे कि since line A perpendicular to line one, ठीक है, तो डीआरस ऑफ लाइन ए, ये क्या है अपने, ए है, बी है और सी है, ठीक है, और डीआरस ऑफ लाइन वन, तो ये तो अपने क्लियर दिख ही रहे हैं, कार्टेशियन फॉर्म में सीधा सीधा दिख जाता है। तो ये है थ्री माइनस सिक्सटीन और सेवन, ठीक है, तो ये हो जाएगा थ्री माइनस का सिक्सटीन और सेवन। तो जो, तो जब दो लाइन परपेंडिकुलर होती है उनके डायरेक्शन रेशियोज के प्रोडक्ट का सम क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ से कर लेंगे, सो ए इंटू थ्री, तो थ्री ए माइनस का सिक्सटीन बी प्लस का seven C equal to zero, इसको दे दो इक्वेशन नंबर थ्री। इसी तरीके से दूसरी लाइन और हमारी जो लाइन है ये परपेंडिकुलर है, तो यहाँ लिखेंगे similarly, similarly line A perpendicular to line two, तो डीआरस ऑफ लाइन ए, ये तो अपने ए बी सी ही हैं, A comma B comma C, and जो डीआरस ऑफ टू है, DRs of line two, line two के डीआरस आप देखें ये रहे थ्री एट माइनस फाइव, ठीक है, तो ये हो गए आपके थ्री एट माइनस फाइव, बस। So three into A plus eight B minus का फाइव सी इक्वल टू जीरो, इसको दे दो इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। अभी थ्री आई फोर आई, अब आप देखें इक्वेशन नंबर थ्री बिल्कुल पिछले क्वेश्चन जैसा, दो इक्वेशन मिल गई एबीसी में, दोनों को सॉल्व करो, एबीसी की वैल्यू फाइंड करो और अपनी लाइन ए यानी कि जो अपनी इक्वेशन नंबर ए है उसमें रख दो, आपको लाइन की इक्वेशन मिल जाएगी, ठीक है। सो इक्वेशन नंबर थ्री और फोर को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो फ्रॉम थ्री एंड फोर क्या है ये, three A sixteen B seven C, three A sixteen B seven C equal to zero, और ये है थ्री ए प्लस का एट बी माइनस का फाइव सी इक्वल टू जीरो। दोनों को सॉल्व करेंगे तो आप खुद क्लियर देखें, अगर इनको सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए तो अपना काम बन रहा है। कैसे, क्योंकि ये जो थ्री ए और थ्री ए ये कैंसिल हो रहे हैं, तो ये कैंसिल हो गए, माइनस का एट और माइनस का सिक्सटीन ऐड हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फोर बी और सेवन और फाइव भी ऐड हो जाएंगे तो ये हो जाएंगे twelve c equal to zero, ठीक है। तो अब आपकी चॉइस है यहाँ पर भी b की वैल्यू फाइंड कर लो या फिर c की वैल्यू फाइंड कर लो। तो ये हो जाएगा माइनस का twenty four b equal to minus का ट्वेल्व सी, माइनस से minus cancel, b equal to ये हो जाएगा, या फिर एक काम करते हैं अपन c की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, ठीक है, तो ज़्यादा आसान रहेगा। Twelve c equal to twenty four उस तरफ जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो c इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर, तो टू बी। सी की वैल्यू बी के फॉर्म में फाइंड कर ली, ठीक है। अब जो दूसरी वैल्यू भी फाइंड करोगे वो भी अपन बी के फॉर्म में ही फाइंड करेंगे। चलो सो इक्वेशन नंबर अपन क्या करते हैं, ये वाली जो इक्वेशन है इसमें अपन वैल्यू रख देते हैं, ठीक है। तो ये देखो ये हो जाएगा आपका थ्री ए प्लस का एट बी, ठीक है, माइनस का फाइव और सी की जगह पे हमने रख दिया two b equal to zero, ठीक है। इसमें रख के अपन ए की वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा three a plus eight b, five two ज़ार ten b equal to zero, तो ये हो जाएगा थ्री ए माइनस का two b equal to zero, तो three a equal to two b, तो a equal to two upon three b. तो ए की वैल्यू भी आ गई। बस अब क्या करना है आपको, सी की वैल्यू और ए की वैल्यू इक्वेशन नंबर जो अपनी ए थी, जो अपनी मेन लाइन है जिसकी इक्वेशन अपने को फाइंड करना है, इसमें रख देंगे। तो फ्रॉम ए, फ्रॉम इक्वेशन ए क्या था, r equal to I plus two j minus का four k cap plus lambda. A की जगह पे क्या है, two upon three b, two upon three b i cap, ठीक है, बी तो बी है, बी जे कैप, और सी की जगह पे क्या है, two b, two b k cap. इसको सॉल्व कर लो, सभी जगह से बी कॉमन ले लो, तो r equal to I cap plus two j cap minus का फोर के कैप, और ये हो जाएगा आपका बी कॉमन आ जाएगा तो बी लैम्डा, और ये हो जाएगा two i cap three j cap, three two jar six के कैप, ठीक है। और बी लैम्डा जो है इसको चाहो तो लैम्डा लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, क्योंकि है तो कांस्टेंट ही। तो i cap plus two j cap minus का four k cap plus lambda two i cap plus three j cap plus का सिक्स के कैप, और ये आ जाता है आपका answer. Equation of line passing through a point and perpendicular to two lines, जो कि हमको क्वेश्चन में दी हुई थी। इस तरीके से इन दोनों लाइन पर हमारी लाइन परपेंडिकुलर थी और इस पॉइंट से पास हो रही थी। तो बस कंडीशंस पता हो कोई भी क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं next question, question number 21 पर। Prove that if a plane has the intercepts A, B, C and is at a distance of P units from the origin, then this. देखिए सिंपल सी बात है, हमको ये बोला जा रहा है कि एक्स वाई जेड एक्सिस की बात करें तो एक्स एक्सिस पर ए इंटरसेप्ट कट हो रहा है, वाई पर बी हो रहा है और जेड पर सी इंटरसेप्ट कट हो रहा है। लेकिन ये, अ, इंटरसेप्ट कट किसके थ्रू हो रहे हैं? आपके प्लेन के थ्रू, प्लेन, ठीक है। अब हमको ये बोला गया है कि उस प्लेन और ओरिजिन की जो डिस्टेंस है वो हमको दी हुई है और आप ये शो करो, हमको ये बोला जा रहा है। कहने का मतलब सिंपल सा इतना है कि ओरिजिन से प्लेन की डिस्टेंस हमारे पास है और उसी से हमको शो करना है ये, ठीक है। अब एक बात यहां पर समझने लायक ये है कि अगर कोई plane X axis, Y axis, Z axis पर कोई इंटरसेप्ट कट कर रहा है तो सीधी सी बात है कि ओरिजिन से वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर रहेगा। तो ओरिजिन से प्लेन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर आपको फाइंड करना है तो सीधी सी बात है फॉर्मूला अपने पास होना चाहिए। तो यहां पर देखिए, यहां पर लिखेंगे, सबसे पहले अपन यहां पर ये देखें कि किसी भी प्लेन की इंटरसेप्ट फॉर्म में इक्वेशन क्या होगी, ठीक है। तो यहां लिखेंगे इक्वेशन ऑफ प्लेन, लेकिन कौन सा form? Intercept form, right, intercept form. ये क्या होता है अपना? X upon A plus Y upon B plus Z upon C equal to 1, ठीक है। इसको थोड़ा और 1 को इधर ले आते हैं तो x upon A plus Y upon B plus Z upon C minus one equal to zero. तो ये अपनी प्लेन की इक्वेशन आ गई जो कि एक्स वाई जेड एक्सिस पर ए बी और सी इंटरसेप्ट कट कर रहा है। अब इसी प्लेन की ओरिजिन से डिस्टेंस बतानी है, तो सीधी सी बात है ओरिजिन से तो उसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस रहेगी, बस वही फॉर्मूला लगाइए, काम खत्म, ठीक है। सो यहाँ पर लिखेंगे now perpendicular distance between origin यानी 0 0 0 एंड प्लेन 1, इसको 1 दे दीजिए, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है अपना? A x plus B Y plus C Z plus D upon root के अंदर A square plus B square plus C square, right, यही फॉर्मूला होता है अपना, तो बस यही फॉर्मूला लगाएंगे। इसको मैं हटा रही हूँ। चलो तो एक्स वाई जेड की बात करें तो सीधी सी बात है एक्स भी जीरो, वाई भी जीरो, जेड भी जीरो, तो ये हो जाएगा आपका zero upon A plus zero upon B plus zero upon C minus one upon one upon A, one upon B, one upon C का स्क्वायर। सो ये हो जाएगा root one upon A square plus one upon B square plus one upon C square, और ये हमको दिया है पी, ओरिजिन से प्लेन की डिस्टेंस है पी, ये हमको दिया है। अब बस सीधी सी बात है, इसको सॉल्व करिए और जो हमको बोला गया है इसको प्रूव करिए, that's it. इतना सिंपल क्वेश्चन है। चलो सॉल्व करते हैं फटाफट से।
तो सीधी सी बात है कि ये हो जाएगा आपका माइनस वन, बट मॉडुलस के अंदर है तो ये पॉजिटिव वन निकल के आ जाएगा। तो देखिए ये हो जाएगा आपका one upon one upon A square plus one upon B square plus one upon C square, root उस तरफ भेज देंगे तो ये पी पे आ जाएगा स्क्वायर, राइट। और सॉल्व करेंगे तो आप एक चीज का ध्यान दें, ये इधर डिवाइड में इधर पी स्क्वायर के मल्टीप्लाई में चला जाएगा, सो ये हो जाएगा आपका P square one upon A square plus one upon B square plus one upon C square equal to one. अब एक चीज का ध्यान दें, यहाँ पर पी स्क्वायर है, इसको हटाना है तो ऑब्वियसली बोथ साइड हम डिवाइड कर देंगे पी स्क्वायर से। सो डिवाइड करोगे यहाँ पर भी पी स्क्वायर से, यहाँ पर भी पी स्क्वायर से, तो यहाँ से यहाँ कैंसिल हो जाएगा, जो बचेगा वही तो हमको प्रूव करना है, तो काम खत्म हो गया अपना। यहाँ आ जाएगा one upon A square plus one upon B square plus one upon C square equal to one upon P square, और यही तो प्रूव करना था, खत्म। ओके क्लियर, समझ में आ गई बात। चलो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 22। अच्छा यहाँ पर हमको ये बोला जा रहा है कि choose the correct answer in exercise 22 23। हमको यहाँ पर इन दोनों क्वेश्चन में 22 और 23 दोनों में चूज द करेक्ट ऑप्शन, यानी चार ऑप्शन है उनमें से एक आंसर सेलेक्ट करना है। चलो ठीक है, तो बोला क्या जा रहा है, distance between the two planes this and this, मतलब इन दोनों प्लेन के बीच की डिस्टेंस हमको बताना है। तो सबसे पहले प्लेन वन अपन लिख लेते हैं, प्लेन वन, प्लेन वन अपना क्या है, two x plus three y plus four z equal to four, और प्लेन टू क्या है अपने पास, four x plus six y plus eight z equal to twelve. और एक काम और कर सकते हैं आप, देखो यहाँ पर फोर सिक्स एट ट्वेल्व, तो टू से सभी जगह डिवाइड हो सकता है, टू से डिवाइड कर दोगे टू टू जार फोर, टू थ्री जार सिक्स, टू फोर जार एट, टू सिक्स जार ट्वेल्व, तो ये हो गया आपका प्लेन टू। अब आप एक चीज देखें कि प्लेन वन और प्लेन टू में एक चीज आपको सिमिलर दिख रही होगी, ये अब जब हमने टू से डिवाइड कर दिया तब हमको सिमिलर दिख रही है, और आप खुद देखेंगे इनके डायरेक्शन रेशियोज को देखेंगे आप तो ये प्रोपोर्शनल हैं, मतलब हमारे ये दोनों जो प्लेन हैं ये पैरेलल हैं। तो दो प्लेन अगर पैरेलल हैं और उनके बीच की डिस्टेंस अगर हमको फाइंड करना हो तो इसके लिए हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला है, हम फाइंड कर सकते हैं। उसके लिए हमको डी वन चाहिए, डी टू चाहिए। तो आप देखें एक चीज, ये हमारा हो गया डी वन, ये हमारा हो गया डी टू, ठीक है। अब ए बी सी की बात आएगी तो आप खुद देख रहे हैं कि ये ए दोनों जगह सेम है, बी भी दोनों जगह सेम है, सी भी दोनों जगह सेम है, और इसी तरीके से हमको क्वेश्चन को करना है। तो चलिए फॉर्मूला लगाते हैं। तो डिस्टेंस इक्वल टू ये क्या होता है अपना, D two minus D one upon root A square plus B square plus C square, ये हमारा फॉर्मूला। तो डी टू आपका क्या है सिक्स माइनस डी वन क्या है आपका फोर, ए क्या है आपका टू, टू टू जार फोर, बी है थ्री, थ्री थ्री जार नाइन और सी है आपका फोर, फोर फोर जार सिक्सटीन, और ये रूट और ये मॉडुलस सिक्स माइनस फोर आ जाएगा two, sixteen plus nine twenty five, twenty five plus four हो जाएगा ट्वेंटी नाइन यूनिट्स। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप, आपका आंसर जो है ये आ जाता है आपका ये आंसर डी। तो करेक्ट ऑप्शन जो है ये आ जाता है आपका आंसर डी। ओके, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सो क्वेश्चन नंबर 23 में क्या बोला जा रहा है, the planes this and this are perpendicular, parallel, intersect y axis, passes through this point. मतलब हमको बताना है कि इन चार पॉइंट, चार जो ऑप्शन है इनमें से कौन सा ऑप्शन इन दोनों प्लेन के लिए करेक्ट है। अब सबसे पहले हम परपेंडिकुलर की अगर बात करें तो अगर ये दोनों प्लेन परपेंडिकुलर हैं तो इनके जो डायरेक्शन रेशियोज हैं उनके प्रोडक्ट का सम क्या होना चाहिए, जीरो। वही कहानी है आपकी A one A two plus B one B two plus C one C two जो है ये जीरो आना चाहिए। तो सबसे पहले अपन प्लेन वन के डायरेक्शन रेशियो निकालते हैं, तो ये हो गया टू माइनस वन और फोर। दूसरे प्लेन के डायरेक्शन रेशियो हो गए फाइव माइनस का टू पॉइंट फाइव एंड टेन। अब सबसे पहली कहानी है परपेंडिकुलर की, तो परपेंडिकुलर के लिए चेक करते हैं, फाइव टू जार आ गया ten, minus minus plus two point five into one two point five, ten four jar forty, और आप खुद देख रहे हैं ये बिल्कुल भी जीरो के इक्वल नहीं है, मतलब परपेंडिकुलर तो ये कतई नहीं है। अब बात करेंगे पैरेलल की, सेकंड ऑप्शन अपना। तो पैरेलल के लिए क्या जरूरी है कि डायरेक्शन रेशियोज क्या होने चाहिए आपके, प्रपोर्शनल होने चाहिए, राइट। सो यहां पर हमने क्या किया, two upon five equal to minus one upon minus का two point five equal to four upon ten. थोड़ा सॉल्व करके देखेंगे तो ये टू अपॉन फाइव तो एज इट इज रहेगा, यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल हुआ, इसका डेसिमल हटके यहाँ हो जाएगा टेन, तो ten upon twenty five, five two jar ten, five five jar twenty five, और ये हो जाएगा टू टू जार फोर, टू फाइव जार टेन। तो क्लियर आप देख रहे हैं कि ये प्रोपोर्शनल है, मतलब सेकंड ऑप्शन जो है ये अपना करेक्ट ऑप्शन है पैरेलल, यानी बी ऑप्शन जो है ये आपका सही ऑप्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 23 भी खत्म होता है और ये जो आपकी चैप्टर नंबर 11 की जो Miscellaneous Exercise है ये भी खत्म होती है। सो आई होप कि सारे क्वेश्चन आपको क्लियर तरीके से, अच्छी तरीके से समझ में भी आए होंगे और आज का जो वीडियो ये भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो क्या करना है, और यहाँ तक अगर वीडियो देखा है तो लाइक जरूर करना है, लाइक किए बिना नहीं जाना है, और शेयर जरूर करिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।